वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले आपको कुछ कहना चाहता हूं। Thank you आप सभी का, क्योंकि आपने पाँच सौ लाइक का एम सिर्फ दो ही घंटे में करवा दिया। और मैं सॉरी बोलना चाहता हूं कि मैंने कल को वीडियो अपलोड करने को कहा था पर नहीं किया।
चीटिंग करता है तू, cheating cheating।
I really sorry, अगली बार से ऐसा नहीं करूंगा पक्का। और कुछ लोग ने पार्ट वन को नहीं देखा है तो पहले जाकर उस पार्ट को जरूर से देख लेना, मैं यकीन से कहता हूँ आपको वह जरूर से पसंद आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे पार्ट टू की तरफ। जैसा कि आपने पार्ट वन में देखा कि हुआ युहाओ और सिल्कवॉर्म नॉर्दर्न पोलर रीजन में आ गए हैं और सिल्कवॉर्म ने फाइनली बिंगड़ी एम्परर को बुलाकर चैलेंज करना शुरू कर दिया है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। इस पार्ट में हम देखने वाले हैं स्काई ड्रीम अपने ह्यूमन बॉडी में आ चुका है। अब इस पार्ट की स्टार्टिंग में हम स्काई ड्रीम को देखते हैं जहां वह हुआ युवाओं का रूप ले रखा होता है। तब स्काई ड्रीम कहता है, आइस एम्परर बिंगड़ी, मैं तुम्हारी प्रेजेंस को पहले ही फील कर चुका हूँ, तो अब जल्दी से बाहर आ जाओ। वैसे गाइस आप में से ऐसे बहुत लोग जो जानना चाहते हैं काई स्काई ड्रीम किसका इंतजार कर रहा है और वो ये सब किसको कह रहा है, तो चलो मैं आपकी कंफ्यूजन को दूर कर देता हूँ। ये एक फीमेल स्पिरिट बीस्ट है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल है और स्काई ड्रीम और आइस एम्परर बिंगड़ी के बीच में क्या रिलेशन है इसके बारे में हम आगे जानेंगे। इस तरफ हुआ युहाव कहता है, स्काई ड्रीम ब्रदर, क्या हम इस तरह से कितने समय तक इंतजार करने वाले हैं? और इस तरह से इंतजार करना काफी ज्यादा मुश्किल है और यहाँ तक कि मेरा दिल भी कांप रहा है। और वो तो एक चार लाख पुरानी बीस्ट है, है? और क्या होगा अगर आइस एम्परर बिंगड़ी नहीं आया तो? और शायद यहाँ तक कि वो एक टाइटल डुलुओ मास्टर से भी कहीं ज्यादा स्ट्रांग होगा। जिस पर स्काई ड्रीम हुआ युवाओं से कहता है, चिंता मत करो, आइस एम्परर बिंगड़ी जरूर आएगी क्योंकि यह बात उसके फ्यूचर की है और उसके पास इसके अलावा कोई और चॉइस भी नहीं है। इधर हम देखते हैं कि जैसे ही आइस एम्परर बिंगड़ी आने लगती है तो आसमान का कलर ग्रीन होने लगता है। इधर यह देखकर हुआ युहाओ काफी हैरान होता है और तभी आइस एम्परर की आवाज आती है जो कि एक लड़की थी और वह कहती है, टियांगमन स्काई ड्रीम, क्या तुम अभी तक जिंदा हो? और इस तरफ हुआ युवाओं मन में कहता है, मैं डर रखा हूँ लेकिन तब भी मैं उसकी अद्भुत प्रेजेंस को फील कर सकता हूँ। और क्या स्काई ड्रीम ब्रदर ठीक है, उसे कुछ हुआ तो नहीं? इधर स्काई ड्रीम कहता है, आइस एम्परर, क्या तुम्हें याद है जो मैंने तुमसे पहले कहा था, जब तक कि मैं मरता नहीं हूँ तब तक वह एक दिन भी जरूर आएगा जब मैं तुम्हें अपनी वाइफ बनाऊंगा। वैसे गाइस आप लोग समझ गए होंगे कि आइस एम्पायर कौन है और वही हमें यह भी पता चलता है कि स्काई ड्रीम आइस एम्पायर को पसंद करता है। और इस तरफ हुआ युवाओं को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि स्काई ड्रीम किसकी शादी के बारे में बात कर रहा है। और तभी हुआ युवाओं को सब समझ में आ जाता है कि यहाँ पर क्या चल रहा है। तब हुआ युवाओं मन में कहता है, स्काई ड्रीम ब्रदर, हम यहाँ पर आने के लिए और भी ज्यादा इंतजार कर सकते थे और ऐसी खतरनाक जगह आने की इतनी भी जल्दी क्या थी? क्या स्काई ड्रीम ब्रदर आपकी असली मकसद यह था कि आप आइस एम्पायर से मिलना चाहता थे और आपने मुझे यह सच क्यों नहीं बताया? ये बहुत गलत बात है। और इस तरफ आइस एम्पायर कहती है, स्काई ड्रीम क्या तुम यहाँ पर अपनी मौत की तलाश में आए हो? और फिर स्काई ड्रीम कहता है, आइस एम्परर, मैं इस बात को अपनी दिल की गहराइयों से कह रहा हूँ कि मैंने लाखों साल जिए हैं, लेकिन सिर्फ तुम एकलौती ही हो जिसने मेरे दिल को चुराया है, और मैं ये भी जानता हूँ कि तुम्हारे पास ज्यादा समय नहीं बचा है जीने को, इसलिए मैंने वापस से लौट के आने का डिसाइड किया था, क्योंकि अगर तुम मर जाती हो तो मेरी भी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी और मैं तुम्हें जिंदा रखने के लिए ही लौट कर आया हूँ, जिससे कि हम दोनों साथ में रह सके। इधर स्काई ड्रीम की इन बातों से हुआ युवाओं को काफी बड़ा धक्का लगता है और यह परेशान होते हुए मन में कहता है, सच में स्काई ड्रीम ब्रदर ने मुझे धोखा दिया है। जब से हम मिले हैं तब से लेकर अब तक मैं हर दम तुम्हारा शुक्रगुजार रहा हूँ, और तो और मैंने अपने पूरे दिल से तुम पर विश्वास किया, क्योंकि तुम्हारी वजह से ही मुझे कॉन्फिडेंस मिला, क्योंकि तुम्हारी वजह से ही मुझे उम्मीद मिली और तुमने ही मुझे आज नई जिंदगी थी, और जो कुछ भी मेरे पास अभी है वो सब कुछ तुम्हारी वजह से ही है, और मैंने हमेशा तुम्हें अपनी फैमिली की तरह ही ट्रीट किया है, और कितनी ही मुश्किलें क्यों ना हो मैं हमेशा आगे बढ़ता रहा, लेकिन तुमने मुझसे झूठ बोला। गाइस यहाँ पर हम देखते हैं कि हुआ युवाओं का दिल पूरी तरह से टूट चुका होता है, क्योंकि स्काई ड्रीम ने उसे यह कहकर यहाँ लेकर आया था, मैं तुम्हारी सेकंड स्पिरिट रिंग लेने में मदद करूंगा, लेकिन स्काई ड्रीम तो यहाँ पर कुछ और ही मकसद के लिए आया है। इस तरफ हुआ युवाओं का ऐसी हालत में देख के हुयुहाओं के एंड का गॉड इलेक्स कहता है, इस बच्चे का दिल काफी ज्यादा सॉफ्ट है और यह कितना ज्यादा मासूम है, और इसका तो कितनी आसानी से दिल टूट जाता है, और शायद इसका कुछ लेना देना इसके जन्म के साथ ही होगा। चलो बढ़िया ही है, ये इसके लिए ट्रेनिंग का काम करेगी, इसलिए मुझे इसमें इंटरफियर करने की कोई जरूरत नहीं है। और इस तरफ आइस एम्पायर कहती है, बेकार की बकवास करना बंद करो और तुम्हारे पास कोई भी हक नहीं है तुम मुझे पसंद करने का, और अभी तो मुझे तुम्हें एक ही बारी में निगल लेना चाहिए। और इस बात को सुनकर स्काई ड्रीम कहता है, इतने सालों के बाद भी तुम बिल्कुल भी जेंटल नहीं हुई और शायद यही वजह है जो तुम अब तक सिंगल हो। इस बात सुनकर आइस एम्परर कहती है, स्काई ड्रीम मैं चाहती हूँ कि मैं तुम्हारे अभी की अभी हजारों लाखों करोड़ों टुकड़े टुकड़े कर दो। और फिर स्काई ड्रीम एक स्माइल के साथ कहता है, हुआ युवाओं तैयार हो जाओ, क्योंकि एक बार यह जो मैंने अपनी एबिलिटी को यूज करना शुरू कर दिया तो मैं तुम्हें ठंड से प्रोटेक्ट नहीं कर पाऊंगा, और तब तक तुम्हें अपने आप को बचा के रखना है। जिस पर हुआ युहाव कहता है कि हाँ मैं समझ गया। और फिर स्काई ड्रीम कहता है, हम लाइफ एंड डेथ के सत्य में हैं, इसलिए अपने आप को जल्दी से शो करो। और तभी टियांगमेन का लव जो कि एम्परर बिंगड़ी है और यह चार शून्य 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 इयर्स के करीब साल पुरानी बीस्ट है जो फायोल्ट असा होकर ह्यूमन फॉर्म में आ जाती है। तभी आइस एम्परर कहती है, स्काई ड्रीम जो तुम लौट कर आने की जो हिम्मत की है, लगता है कि तुम सच में मरना चाहते हो। इधर हुआ यूहाव आइस एम्परर को देखे कहता है, यह तो स्कॉर्पियन है जो कि काफी ब्यूटीफुल है, यह वाकई में काफी ज्यादा सुंदर है। वहीं आइस एम्परर स्कॉर्पियन की सुंदरता को देख के स्काई ड्रीम तो बावलासा हो जाता है और यह काफी ज्यादा खुश होते हुए कहता है, बेबी तुम काफी ज्यादा खूबसूरत लगती हो और तुम बिल्कुल मेरे सपनों की परियों जैसी लगती हो और यहाँ तक कि उनसे भी कहीं ज्यादा सुंदर और ऐसी प्रतिष्ठा बाकी किसी चीज से भी ज्यादा सेक्सी हो, तुम्हें देखकर तो वाकई में मैं पिघल गया। इस पर आइस एम्परर कहती है, यहाँ तक कि इतने सालों बाद भी तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं है। जिस पर स्काई ड्रीम हाँ कहते हुए कहता है, तुम बिल्कुल भी नहीं जानती हो कि मैंने इतने साल कैसे बिना प्यार के कैसे रहा हूँ, और चलो कम से कम अब तो एक दूसरे के साथ रहते हैं। इसकी इस बात को सुनकर आइस एम्परर गुस्सा हो जाती है और कहती है कि यहाँ पर खेलना कूदना बंद करो और तुम यह मत सोचना कि तुम जो स्पिरिट पावर को यूज कर रहे हो तुम्हें तुम्हारे रियल बॉडी को नहीं ढूंढ पाऊंगी और मुझे बिल्कुल भी परवाह नहीं है कि तुम्हारा क्या प्लान है, और अब जब तुम यहाँ तक आ ही गए हो तो मैं तुम्हें खा के मार दूंगी। और इतना कहते ही आइस एम्पायर अपनी तेल से इस स्काई ड्रीम के ऊपर अटैक कर देती है और आइस एम्परर का लेजर अटैक का एकेड्रीम के स्पिरिट बॉडी को डिस्ट्रॉय कर देता है। तब स्काई ड्रीम कहता है, मैंने प्यार तुम्हें इतना ज्यादा कठोर होने की कोई जरूरत नहीं है और मैं तुमसे इस बारे में और बात करना चाहता हूँ क्योंकि शायद हम हमेशा के लिए एक साथ रह सकते हैं। और इतना कहते ही स्काई ड्रीम की स्पिरिचुअल गोल्डन बॉडी यहाँ से गायब होने लगती है और एकेड्रीम को ऐसा करता देखा आइस एम्पेरर बिंगड़ी भी पूरी तरीके से तैयार हो जाती है, जिसके बाद स्काई ड्रीम एक काफी बड़े गोल्डन फॉर्म में बदल जाता है और आइस एम्परर को चारों तरफ से घेर कर अपने अंदर समाने लगता है और स्काई ड्रीम की स्पिरिट पावर को ऐसा घेरता हुआ देखकर यह खुद भी हैरान होती है, जिसके बाद यह अटैक करते हुए कहती है, स्काई ड्रीम में तुम्हें क्या सच में ऐसा लगता है कि तुम इस तरीके से मुझे रोक पाओगे और तुम्हें क्या लगता है मीन तुम सच में मरना चाहते हो? तो दोस्तों यहाँ पर स्काई ड्रीम ने आइस एम्परर बिंगड़ी को कैद कर लिया। अब वह उसको हुआ युहाओं की स्पिरिट रिंग्स कैसे बनाएगा, अब उसके साथ वह क्या करेगा, इसके लिए मैं जल्द ही पार्ट थ्री को रिलीज करूंगा क्योंकि यह वीडियो बहुत बड़ी हो चुकी है। तो इस वीडियो को लाइक करना भूल मत जाना प्लीज। और दोस्तों I am really sorry कि कॉल मैंने प्रॉमिस करके वीडियो अपलोड नहीं की, सॉरी।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा।
Okay bye bye.
हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे दो मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए।